हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। चलिए समझते हैं लास्ट रासायनिक अभिक्रिया के बारे में, जिसका नाम है ऑक्सीकरण एवं avkaran abhikriya. बहुत ही सिंपल टॉपिक है, लेकिन स्टूडेंट इसको कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं और उसने समझ में नहीं आता है। तो बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और जो भी बात मैं बोलूँगी, मेरी एक एक बात को आपको ध्यान से सुनना है और समझना है, ठीक है। समझिए इधर, ऑक्सीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं। ऑक्सीकरण अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसके अंतर्गत किसी तत्व या यौगिक में ऑक्सीजन का संयोग और हाइड्रोजन का निष्कासन होता है, यानी कि ऑक्सीजन जुड़ता है और हाइड्रोजन निकलता है। उस अभिक्रिया को ऑक्सीकरण या upchayan abhikriya कहते हैं। और मुझे यकीन है कि आप लोगों को समझ में नहीं आया है, कोई बात नहीं, ये सिर्फ परिभाषा है, आप लोग वीडियो को स्लो कर कर ये परिभाषा को लिख लीजिएगा। अब समझते हैं ज़रा, क्योंकि समझ में आएगा तभी आप लोग खुद से परिभाषा बना लेंगे, डिफिनेशन बना लेंगे, ठीक है। ऑक्सीकरण देखिए, ऑक्सीकरण का मतलब समझिए, ऑक्सीजन का, ऑक्सीकरण का मतलब ऑक्सीजन का संयोग, ऑक्सीजन का जुड़ना। संयोग मतलब क्या होता है, जुड़ना। ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना। जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ेगा उस अभिक्रिया को आप लोग बोलेंगे ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, ठीक है। या फिर हाइड्रोजन का निकलना, या आप लोग बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन का निकलना। शॉर्टकट में इलेक्ट्रॉन लिखी हूँ, इलेक्ट्रॉन का निकलना। या एक और हो सकता है विद्युत ऋणात्मक तत्व, विद्युत ऋणात्मक तत्व का जुड़ना, या एक और हो सकता है विद्युत धनात्मक तत्व का निकलना, ठीक है। यानी कि जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन जो, जो अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ेगा या हाइड्रोजन निकलेगा या इलेक्ट्रॉन निकलेगा या विद्युत ऋणात्मक तत्व जुड़ेगा। विद्युत ऋणात्मक तत्व समझते हैं, वह तत्व जो किसी दूसरे एलिमेंट को, वह तत्व की वह क्षमता, तत्व की वह क्षमता जो दूसरे इलेक्ट्रॉन को खींचकर अपनी ओर रखे, ठीक है, उसे विद्युत ऋणात्मक तत्व कहते हैं। जिस विद्युत ऋणात्मक तत्व की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा रहेगी उस तत्व की अपनी ओर खींचने की क्षमता ज़्यादा रहेगी, और जिसकी विद्युत ऋणात्मक तत्व की विद्युत ऋणात्मकता कम रहेगी उसको अपनी ओर खींचने की क्षमता कम रहेगी। खैर, ये आप लोगों को चैप्टर फोर में पढ़ना है। अभी ये आप दोनों को, ये दोनों आप लोगों को नहीं समझ में आएगा ना, कोई बात नहीं है, ये तो आप लोगों को समझ में आना चाहिए क्योंकि ये नाइन्थ क्लास का भी बच्चा जानता है, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए, इस पांचों घटना में से, इस पांचों घटना में से अगर एक भी घटना हो गई कोई अभिक्रिया में, या तो उसमें से ऑक्सीजन जुड़ गया, या फिर उसमें से हाइड्रोजन निकल गया, या फिर इलेक्ट्रॉन निकल गया, इसमें से अगर एक भी घटना हो गई ना, उस अभिक्रिया को आप लोग आंख बंद कर कर बोलिएगा कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, ठीक है। अब जरा एग्जाम्पल लेकर समझते हैं क्योंकि समझ में आएगा एग्जाम्पल से। जैसे कि कार्बन है प्लस ऑक्सीजन है, ठीक है, क्या बन रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड CO2। जरा इस अभिक्रिया को ध्यान से देखिए, अभिक्रिया से पहले कार्बन अकेले हैं, अभिक्रिया के बाद कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़कर कार्बन डाइऑक्साइड बन गया है। क्या हुआ है? कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ा है, और जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ता है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उस अभिक्रिया को बोलते हैं ऑक्सीकरण अभिक्रिया, जिसमें ऑक्सीजन जुड़ता है। तो ये अभिक्रिया में क्या हुआ है? ऑक्सीजन जुड़ा है, इसीलिए आप इसको क्या बोलेंगे? Oxidation reaction, ठीक। इसको उपचयन भी बोला जाता है, ठीक है। एक और एग्जांपल लीजिए, मान लीजिए HCl है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अगर इसमें से H निकल गया ना, H निकल कर अलग हो गया, तब भी, भी आप लोग बोलेंगे, यानी कि हाइड्रोजन निकल कर अलग हो गया, तो भी आप लोग बोलेंगे कि ये जो अभिक्रिया है वो ऑक्सीकरण है। या फिर सोडियम लीजिए, सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है? एटॉमिक नंबर ग्यारह। अगर इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया और Na दस हो गया और इस पर प्लस चार्ज आ गया तो क्या हो जाएगा? एक इलेक्ट्रॉन निकल गया ना, तो भी आप इसको ऑक्सीकरण अभिक्रिया बोलेंगे। अब क्योंकि सोडियम कोई तत्व किसी तत्व को इलेक्ट्रॉन देता है तो उस पर क्या आता है? प्लस चार्ज आता है, इसीलिए सोडियम पर प्लस चार्ज आता है। तो आप बताइए, प्लस हमेशा माइनस को अट्रैक्ट करता है ना, तो इसीलिए विद्युत ऋणात्मक तत्वों को जोड़ता है अपने आप में, क्योंकि प्लस माइनस को अट्रैक्ट करता है और प्लस प्लस को दूर भगाता है, इसीलिए विद्युत धनात्मक तत्व इसमें से निकलता है, यानी कि भगा देता है, ठीक है। तो ऑक्सीकरण समझ में आया? ये ऑक्सीकरण जो अभिक्रिया है वो हम लोगों के शरीर में भी होती है। आप लोग सोचते हैं, आप लोग खाना खाते हैं दिन में, पिज़्ज़ा, बर्गर, रोटी, दाल, चावल, ये सारी चीज़ें कैसे पच जाता है? ये जितनी भी आप भोजन करते हैं, ये भोजन जो होता है वो ऑक्सीकरण अभिक्रिया के कारण ही होता है। भोजन जो पचता है वो ऑक्सीकरण अभिक्रिया के कारण ही पचता है। आप दिन में इतना सारा चीज़ खाते हैं और जब आप हवा से यानी कि वायु के माध्यम से ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन को अंदर लेकर जाते हैं तो ऑक्सीजन जाता है, तब पेट में ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है, जिसकी वजह से आपके पेट का खाना पच जाता है। तो पेट का खाना यानी कि भोजन का पचना कौन सी अभिक्रिया है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। कोई पूछेगा कि भोजन का पचना कौन सी अभिक्रिया है? Oxidation reaction, oxikaran abhikriya, ठीक है। आगे बढ़े, अब जरा समझते हैं अवकरण अभिक्रिया को। ये समझ में आ गया ना, ऑक्सीकरण जिसमें ऑक्सीजन जुड़े या हाइड्रोजन निकले उसे क्या बोलेंगे, ऑक्सीकरण। अब जरा इसको समझिए, अवकरण या अपचयन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Reduction reaction. इसको ये जो लिखा है ना, इसको पलट कर ठीक उल्टा कर दीजिए, वो हो जाएगा अवकरण अभिक्रिया। जैसे कि इसमें ऑक्सीजन जुड़ रहा था ना, तो इसमें ऑक्सीजन क्या होगा, निकलेगा, ऑक्सीजन का निकलना, ठीक है। या फिर इसमें हाइड्रोजन निकल रहा था तो इसमें क्या होगा, हाइड्रोजन का जुड़ना। ठीक, इसका उल्टा करना है आपको। इसमें क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन निकल रहा था, इसमें इलेक्ट्रॉन जुड़ेगा, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना। ठीक, इसमें विद्युत ऋणात्मक तत्व जुड़ रहा था, इसमें विद्युत ऋणात्मक तत्व, विद्युत ऋणात्मक तत्व का, विद्युत ऋणात्मक तत्वों का निकलना, ठीक। और इसमें विद्युत धनात्मक तत्व निकल रहा था तो इसमें विद्युत धनात्मक तत्व क्या होगा, जुड़ेगा। सिंपल बात है, तत्वों का जुड़ना, ठीक है। यानी कि ऑक्सीकरण, सॉरी अवकरण यानी कि Reduction reaction वह अभिक्रिया है जिसमें किसी तत्व या यौगिक से हाइड्रोजन सॉरी ऑक्सीजन का निष्कासन और हाइड्रोजन का संयोग होता है, उस अभिक्रिया को अवकरण अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि इसमें ऑक्सीजन जुड़ रहा था, अब इसमें ऑक्सीजन निकलेगा। जैसे कि मान लीजिए सी यू ओ है, क्यूप्रिक ऑक्साइड है, अगर इसमें से एक ऑक्सीजन निकल गया, अलग हो गया, तो इस अभिक्रिया को क्या बोल देंगे, अवकरण या Reduction reaction. या फिर एक और एग्जांपल लीजिए, H two plus C L two, hydrogen plus chlorine two H C L देते हैं, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है। तो आप ज़रा बताइए, इसमें सी एल टू को ध्यान से देखिए, क्लोरीन को, क्लोरीन पहले अकेला था, अभिक्रिया के बाद क्लोरीन में क्या जुड़ गया, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जुड़ गया। हाइड्रोजन जुड़ गया तो किस अभिक्रिया में हाइड्रोजन जुड़ता है, अवकरण अभिक्रिया में। हाइड्रोजन निकलता है ऑक्सीकरण में, लेकिन अगर किसी अभिक्रिया में हाइड्रोजन जुड़ रहा है उस अभिक्रिया को क्या बोलेंगे, उस अभिक्रिया को बोलेंगे अवकरण अभिक्रिया, ठीक है। तो इसको आप कौन सी अभिक्रिया बोल देंगे, अवकरण अभिक्रिया, ठीक। इसमें इलेक्ट्रॉन निकलता है, मान लीजिए क्लोरीन है, क्लोरीन का सत्रह होता है, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो सोलह हो जाएगा, तो क्लोरीन पर क्या हो जाएगा, माइनस चार्ज आ जाएगा। और जब माइनस चार्ज आएगा, कोई इलेक्ट्रॉन सॉरी निकलेगा नहीं, इसमें इलेक्ट्रॉन का जुड़ना ना होता है, तो क्लोरीन को लीजिए, क्लोरीन का सत्रह होता है परमाणु संख्या, क्लोरीन का कितना होता है? सत्रह। अगर इसमें एक इलेक्ट्रॉन जुड़ जाएगा तो क्लोरीन अठारह हो जाएगा, ठीक है। और कोई इलेक्ट्रॉन किसी तत्व में जाकर जुड़ता है, कोई इलेक्ट्रॉन किसी तत्व में जाकर जुड़ता है तो उस पर माइनस चार्ज आता है, तो क्लोरीन पर क्या आ जाएगा? Minus charge. अब आप बताइए, माइनस हमेशा प्लस को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा ना, इसीलिए ये जो है ना अवकरण अभिक्रिया में विद्युत धनात्मक तत्व जुड़ता है, यानी कि ये हमेशा माइनस प्लस को अपनी ओर खींचता है और ये विद्युत ऋणात्मक तत्वों को निकालता है बाहर, क्योंकि माइनस माइनस को दूर भगाएगा, इसीलिए ये विद्युत ऋणात्मक तत्वों को अपने से बाहर निकाल देता है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया? अब एक बात समझिए, ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है पेट में भोजन के पचने के रूप में भी, और एक और जगह होती है अभिक्रिया। आप लोग देखते होंगे कि जो भोजन होता है, खाना, वो दुर्गंधित हो जाता है, यानी कि उसमें से बदबू आने लगता है। अगर आप लंबे समय तक खाना को खुला छोड़ देंगे तो उसमें से दुर्गंध आने लगता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर भी ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है। कैसे? जब हवा में ऑक्सीजन उपस्थित होता है, हवा में ऑक्सीजन प्रेजेंट होने के कारण जो खाना होता है ना, वो ऑक्सी हवा में उपस्थित ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करता है और ऑब्जर्व करने की वजह से ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है और उसी वजह से खाना में बदबू आने लगता है। जैसे धीरे धीरे खाना का ऑक्सीकरण होगा, धीरे धीरे बदबू आएगा और पूरी तरीके से खाना आ, में ऑक्सीकरण हो जाएगा, वो खाना से पूरा दुर्गंध आने लगेगा। तो आप लोग गांव में बोलते हैं कि खाना बासी हो गया है, ठीक है, उसमें से बदबू आ रहा है, तो वो किसके कारण होता है? ऑक्सीकरण अभिक्रिया के कारण, ठीक है। एक और चीज़ होता है, जो लोहे पर जंग लगता है ना, वो भी ऑक्सीकरण अभिक्रिया के कारण ही होता है। जो लोहा होता है एफ ई, लोहा का सिंबल क्या है? एफ ई, फेरस मतलब लोहा। लोहा जो होता है उस पर जंग क्यों लगता है? लोहा जो होता है वो हवा में उपस्थित जो ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर कर फेरस ऑक्साइड बना देता है। देखिए, लोहा पहले अकेला था, ऑक्सीजन में हवा था, ऑक्सीजन से ऑक्सीजन में हवा, सॉरी हवा में ऑक्सीजन था और ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ये फेरस ऑक्साइड बना लिया, यानी कि लोहा में क्या जुड़ गया? ऑक्सीजन, और फेरस ऑक्साइड बन गया। और यही फेरस ऑक्साइड की परत उस लोहे पर जम जाती है, जिसको आप लोग बोलते हैं जंग लगना, लेकिन इसको केमिस्ट्री के भाषा में बोलते हैं संक्षारण। क्या बोलते हैं? संक्षारण। लोहा ऑक्सीजन से अभिक्रिया करता है, यानी कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया करता है और फेरस ऑक्साइड बनता है, जिसके वजह से लोहा पर जंग लगता है, जिसको केमिस्ट्री के भाषा में क्या बोलते हैं? संक्षारण, ठीक। या फिर ऑक्सीकरण की अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अभिक्रिया की एक और घटना होती है। आप जो कोई भी चीज़ जलाते हैं ना, चाहे वो लकड़ी हो, मोमबत्ती हो, वो सारी चीज़ जलती क्यों है? क्योंकि हवा में ऑक्सीजन रहता है, इसीलिए कोई भी चीज़ जलती है। मान लीजिए आप मोमबत्ती को जला रहे हैं, तो मोमबत्ती को अगर आप कमरे में जलाएंगे ना तो आराम से जल जाएगा, लेकिन उस जलती हुई मोमबत्ती को किसी चीज़ से ढक दीजिए, ग्लास से ढक दीजिए, देखिएगा वो मोमबत्ती बुझ जाएगा, क्योंकि आप जो ऑक्सीजन से वो अभिक्रिया करके वो जो जल रहा था मोमबत्ती, आप तो उसे बंद कर दिया, मोमबत्ती को पूरे तरह से ढक दिया, तो ऑक्सीजन उसको मिलेगा ही नहीं, तो इसीलिए मोमबत्ती बुझ जाता है। आप लोग देखेंगे ललटेन देखे हैं, ललटेन, ललटेन में ऊपर से छेदा छेदा कर दिया जाता है, या लैंप देखें ऊपर से खोल दिया जाता है ताकि हवा घुसे, और हवा घुसेगा तभी वो, वो जो है ललटेन वो जलेगा या फिर लैंप जलेगा। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति रहेगी यानी कि ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो कोई भी चीज़ नहीं जलेगा, ये ध्यान रखना है। अब ये नहीं कि पूरा तेज़ पंखा चलाकर आप लोग जलाने लगे किसी भी चीज़ को, मोमबत्ती को, तो वो तो ढेरे बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन हो जाएगा, तो वहाँ पर नहीं जलता है। मतलब मिनिमम होना चाहिए, ऑक्सीजन की मात्रा होनी चाहिए, तभी किसी कोई भी चीज़ जल सकता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना और हाइड्रोजन का निकलना, अवकरण मतलब ऑक्सीजन का निकलना और हाइड्रोजन का जुड़ना। ठीक है, अब ज़रा एक बात समझिए, मिटाती हूँ मैं। अब मैं एक एग्जाम्पल दूंगी, आप लोग देखिएगा। C U O cupric oxide plus H two, ठीक है, arrow H two O plus C U. Cupric oxide hydrogen से अभिक्रिया करके जल यानी कि पानी और कॉपर देता है। आप लोग इसमें ये बताइए कि इसमें कहाँ ऑक्सीकरण हो रहा है और कहाँ अवकरण हो रहा है, यानी कि कहाँ Oxidation हो रहा है, कहाँ Reduction हो रहा है, ज़रा बताइए। अब चलिए वीडियो को पॉज कर कर आप लोग बता सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्यूप्रिक ऑक्साइड है, कॉपर के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है, अभिक्रिया के बाद कॉपर क्या हो जा रहा है, अलग हो जा रहा है। अभिक्रिया के बाद क्या हो रहा है, कॉपर अलग हो जा रहा है, यानी कि पहले अभिक्रिया के पहले कॉपर के साथ ऑक्सीजन जुड़ा था, लेकिन अभिक्रिया के बाद कॉपर से ऑक्सीजन निकल गया। और जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन का निष्कासन होता है यानी कि ऑक्सीजन को दूर भगाया जाता है, उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, उस अभिक्रिया को बोलते हैं avkaran abhikriya या upchayan abhikriya. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये कौन सी अभिक्रिया हो गई, avkaran abhikriya. कौन सी अभिक्रिया, अवकरण, avkaran abhikriya यानी कि Reduction reaction. ठीक, बहुत अच्छा, सिर्फ अवकरण लिख दे रही हूँ, अवकरण। ठीक है, अब ज़रा आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिए, हाइड्रोजन के बारे में ज़रा सोचिए। हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन को देखिए, पहले अभिक्रिया के पहले हाइड्रोजन अकेला था, लेकिन, लेकिन अभिक्रिया के बाद देखिए हाइड्रोजन में क्या हो गया, ऑक्सीजन जुड़ गया। और जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ता है उस अभिक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, oxikaran abhikriya. यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन अकेला था, इसमें ऑक्सीजन जुड़ गया, तो ये कौन सी अभिक्रिया हो गई, oxikaran abhikriya. ठीक है, क्या हो गई? ऑक्सीकरण अभिक्रिया। ठीक, यहाँ तक समझ में आया? तो यहाँ पर अवकरण भी हो रहा है यानी कि रिडक्शन भी हो रहा है और Oxidation भी हो रहा है। ठीक है, अब एक आप हमको बात बताइए, एक बात आप हमको बताइए कि ये क्यूप्रिक ऑक्साइड है, क्यूप्रिक ऑक्साइड अगर कॉपर, अगर कॉपर ऑक्सीजन को देने के लिए तैयार नहीं होता इस हाइड्रोजन को, तो क्या हाइड्रोजन ले पाता? अगर कॉपर इस ऑक्सीजन को देने के लिए तैयार नहीं होता तो क्या कॉपर, क्या हाइड्रोजन ले पाता ऑक्सीजन को? या अगर हाइड्रोजन लेने के लिए तैयार नहीं होता ऑक्सीजन को तो क्या कॉपर दे पाता? देते रह जाता, हाइड्रोजन को मन नहीं रहता तो वो नहीं लेता। तो सिंपल बात है कि ऑक्सीकरण होने के लिए ज़रूरी है, यानी कि ऑक्सीकरण यानी कि ऑक्सीजन जुड़ने के लिए ज़रूरी है कि कहीं से निकले, क्योंकि जोड़ेंगे तो कहीं से निकालेंगे भी ना जोड़ने के लिए। और कहीं पर अगर आप अवकरण यानी कि ऑक्सीजन को निकालने के लिए ज़रूरी है कि कहीं जोड़ेंगे, यानी कि ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों अभिक्रिया साथ साथ होगी। बात नहीं समझ में आया? एक बार फिर से समझाती हूँ। यहाँ पर कॉपर जो है वो ऑक्सीजन को अगर नहीं देता तो हाइड्रोजन नहीं ले पाता, और हाइड्रोजन अगर नहीं लेता तो कॉपर नहीं दे पाता। यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीकरण करने के लिए, ऑक्सीजन जोड़ने के लिए ज़रूरी है कि ऑक्सीजन कहीं से निकले। तो जहाँ पर जुड़ेगा वहाँ पर तो ऑक्सीजन होगा, क्योंकि क्या कहते हैं वहाँ पर तो ऑक्सीकरण होगा, क्योंकि ऑक्सीकरण अभिक्रिया ऑक्सीजन को जुड़ने को कहते हैं। तो जहाँ पर जिस तत्व में ऑक्सीजन जुड़ेगा वहाँ पर तो ऑक्सीकरण होगा, लेकिन जुड़ने के लिए कहीं से निकलेगा भी ना, तो जहाँ से निकलेगा वहाँ पर तो अवकरण होगा, यानी कि रिडक्शन होगा। यानी कि जब ऑक्सीकरण होगा तब अवकरण होगा, और जब अवकरण होगा तब ऑक्सीकरण होगा, यानी कि दोनों अभिक्रिया साथ साथ चलेगी। और जब दोनों अभिक्रिया एक साथ होती है तो कहते हैं उसे रेडॉक्स अभिक्रिया। क्या बोलते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया, यानी कि upopchayan abhikriya. ये इंग्लिश है, रुकिए मैं लिख देती हूँ, upopchayan, upopchayan abhikriya, upopchayan abhikriya, या फिर इंग्लिश में बोलते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया, redox reaction. ठीक है, यानी कि जब ऑक्सीकरण और अवकरण अभिक्रिया दोनों एक साथ होगी तो वो अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया कहलाएगी? upopchayan abhikriya, यानी कि रेडॉक्स अभिक्रिया। सिंपल, यहाँ तक समझ में आया? एक और एग्जाम्पल मैं आप लोगों को देती हूँ, एक और एग्जाम्पल ये आप लोग बताइए ज़रा। एच टू एस प्लस लीजिए क्लोरीन एरो क्या बनेगा? Two H C L Two H C L hydrochloric अम्ल प्लस यहाँ पर सल्फर अलग हो जाएगा। ज़रा आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, बताइए कहाँ पर ऑक्सीकरण हो रहा है और कहाँ पर अवकरण हो रहा है। इसमें देखिए एच टू एस, इसमें सल्फर अलग है, सॉरी इसमें सल्फर के साथ हाइड्रोजन जुड़ा है और अभिक्रिया के बाद ज़रा देखिए, सॉरी सल्फर के साथ हाइड्रोजन जुड़ा है और अभिक्रिया के बाद जो सल्फर है वो हाइड्रोजन, सल्फर से हाइड्रोजन क्या हो गया, अलग हो गया है। यानी कि एच टू एस सल्फर के साथ अभिक्रिया के पहले हाइड्रोजन था, लेकिन अभिक्रिया के बाद सल्फर से हाइड्रोजन निकल गया है और जिस अभिक्रिया में हाइड्रोजन निकलता है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण अभिक्रिया। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। ठीक, अब यहाँ पर क्लोरीन को देखिए, क्लोरीन को एक मिनट ये मिटाने दीजिए। क्लोरीन को देखिए, क्लोरीन पहले अकेला था, अभिक्रिया के बाद इसमें हाइड्रोजन जुड़ गया है क्लोरीन के साथ, यानी कि जिस अभिक्रिया में हाइड्रोजन जुड़ता है उसे क्या कहते हैं, अवकरण। यानी कि यहाँ पर अवकरण हो रहा है। ठीक है, और जब ये दोनों अभिक्रिया साथ साथ होगी तो इसे upopchayan यानी कि रेडॉक्स अभिक्रिया कहेंगे। उम्मीद है कि यहाँ तक समझ में आया है। ठीक है, अगर आप लोग यहाँ तक का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए, जल्दी आगे समझते हैं। अब चलिए समझते हैं ऑक्सीकारक और अवकारक को। ऑक्सीकारक को इंग्लिश में बोलते हैं oxidizing agent और अवकारक को या अपचायक को reducing agent. आप लोग एजेंट का नाम सुनने होते हैं, सुने हैं एजेंट का? एजेंट जो दूसरे का काम करवाता है, जैसे कि आधार कार्ड बनाने वाला एजेंट जो होता है वो दूसरे का आधार कार्ड बनाता है। उसी तरह जो स्कूल में एडमिशन करवाने वाला एजेंट होता है वो दूसरे का एडमिशन करवाता है, ना कि खुद का। उसी तरह यहाँ पर oxidizing agent है। oxidizing agent वैसा एजेंट है जो खुद का Oxidation नहीं करवाता है, दूसरे का Oxidation करवाता है। यानी कि ऑक्सीकारक वह है जो दूसरे का ऑक्सीकरण करवाता है। और अवकारक यानी कि reducing agent वह एजेंट है जो दूसरे का Reduction करवाता है, यानी कि दूसरे का अवकरण करवाता है। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पर सुनिए। यहाँ पर क्यूप्रिक ऑक्साइड है। क्यूप्रिक ऑक्साइड अपने में से ऑक्सीजन निकाल कर किसको दे रहा है, किसमें जोड़ रहा है, हाइड्रोजन में। क्यूप्रिक ऑक्साइड ऑक्सीजन को निकालकर हाइड्रोजन में जोड़ रहा है, यानी कि हाइड्रोजन का करवा रहा है ऑक्सीकरण। हाइड्रोजन का क्या करवा रहा है, ऑक्सीकरण। यानी कि सी यू ओ क्या है, सी यू क्या हो गया, ये सी you cupric oxide जो है ये दूसरे का करवा रहा है ऑक्सीकरण, यानी कि खुद में से ऑक्सीजन निकाल कर दूसरे में जोड़ रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, ऑक्सीकारक। क्या बोलेंगे, ऑक्सीकारक। यहाँ पर लिख रही हूँ ऑक्सीकारक।
और यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिए, हाइड्रोजन जो है वो दूसरों में से ऑक्सीजन ले रहा है, यानी कि सी यू क्यूप्रिक ऑक्साइड से ऑक्सीजन को ले रहा है, यानी कि सी यू में से ऑक्सीजन को निकाल रहा है, और जिसमें से ऑक्सीजन निकलता है उसका क्या होता है, ऑक्सीकरण, सॉरी उसका क्या होता है, अवकरण। तो यहाँ पर एच टू ओ क्या कर रहा है, दूसरे का अवकरण करवा रहा है। तो यहाँ पर एच टू यानी कि हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, अवकारक, क्योंकि दूसरे में से ऑक्सीजन निकाल रहा है, हाइड्रोजन दूसरे में से निकाल रहा है, तो दूसरे का क्या करवा रहा है, अवकरण, और खुद में जोड़ रहा है। तो दूसरे का तो भले ही करवा रहा है अवकरण, लेकिन खुद में जोड़ रहा है, तो इसका खुद का क्या होगा, ऑक्सीकरण। उसी तरह यह क्यूप्रिक ऑक्साइड जो है वो हाइड्रोजन में ऑक्सीजन जोड़ रहा है, यानी कि दूसरे हाइड्रोजन का कर रहा है ऑक्सीकरण, लेकिन खुद का क्या कर रहा है, अवकरण, क्योंकि जोड़ने के लिए खुद में से तो ऑक्सीजन निकालेगा। तो यहाँ पर सी यू यानी कि क्यूप्रिक ऑक्साइड का भले ही खुद का अवकरण हो रहा है, खुद में से ऑक्सीजन निकाल रहा है, लेकिन दूसरे में जोड़ रहा है, इसीलिए दूसरे का क्या होगा, ऑक्सीकरण। उसी तरह हाइड्रोजन, हाइड्रोजन अप खुद में जोड़ रहा है, यानी कि खुद का करवा रहा है ऑक्सीकरण, लेकिन जोड़ने के लिए दूसरे में से निकाल रहा है, यानी कि सी यू का क्या करवा रहा है, अवकरण। यानी कि ऑक्सीकारक वह होते हैं जिस पदार्थ का अवकरण होता है, यानी कि भले ही दूसरे का करवाएंगे ऑक्सीकरण, लेकिन खुद का होगा अवकरण। उसी तरह अवकारक भी है, इनके खुद का होगा ऑक्सीकरण, लेकिन वो दूसरे का ऑक्सी खुद का होगा ऑक्सीकरण, लेकिन दूसरे का क्या करवाएंगे, अवकरण। ठीक है, यहाँ पर समझ में आया। और इसी के साथ ये लास्ट टॉपिक था आपके फर्स्ट चैप्टर का, केमिस्ट्री का। ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है फर्स्ट चैप्टर। अगर आप लोग सेकंड चैप्टर के लिए एक्साइटेड हैं तो कमेंट कर कर बताइएगा, सेकंड चैप्टर मैं बहुत ही जल्द अपलोड करूँगी आप लोगों के बीच। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।